हलो बच्चों, क्रेस कोर्स की इस वीडियो में आज हम डिसकस करेंगे एक्सक्रीटरी प्रोड़क्ट एंड तेयर एलिमिनेशन की थियोरी को हलो बच्चों, कंगवार इंस्टिट्टूट फॉर नीट चैनल पे आपका स्वागत है मैं हूँ डॉक्टर हरियोम गंगवार और बैटा हम यहाँ पर क्रेस कोर्स के बारे में डिसकस कर रहे हैं, क्रेस कोर्स की आठवी वीडियो है जहाँ पर हम एक्सक्रीटरी प्रोड़क्ट एंड देयर एलिमिनेशन चैप्टर को डिसकस करने वाले हैं और साम को पांच बजे लाइव सेशन में चैप्टर के कुशन करने वाले हैं अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, शेयर करें और साथी बिल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी नई वीडियो में अप्लोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप ये जान लिजी कि बिटा क्रेस कोर्स में हम साथ चैप्टर अप्लोड कर चुके हैं जिनमें डाइवर्सिटी इन दा लिविंग वर्ड के चार चैप्टर हैं और हुमन फिजॉलजी के तीन चैप्टर डाइजेशन ब्रीधिंग और सर्कुलेशन हम अप्लोड करें आज हम एक्सक्रीशन के बारे में डिसकस करने वाले हैं तो चले सबसे पहले यहां पर देखे कि अलग अलग तरह के एनिमल में अमोनिया यूरिया यूरिक एसिड कार्बन डायॉकसाइड वाटर और अलग अलग तरह कि आयन जैसे सोडियम, पोटेशियम, कुलराइट, फॉर्टफिस, सल्फेड इन सबस्टेंस को एकुमुलेट किया जाता बॉड़ी के अंदर ही कठा किया जाता है अब यह सबस्टेंस आये कहां से या तो यूरिया यूरिक एसिड इन सबका फॉर्मेशन हैं यूरिया, अमोनिया, यूरिक एसिड, कार्बन, डायॉकसाइड और अगर एक्सेस वाटर है तो इन्हें बॉड़ी से रिमूव करना पड़ेगा पूरी तरह से या आंसिक तरीके से नहीं टोटली या पार्शिली हमें रिमूव करना पड़ेगा क्योंकि यह हमारी बॉ यूरिया, यूरिक एसिड, यह नाइट्रोजिनस वेस्ट हैं अब कार्बन डायॉकसाइड में नाइट्रोजन नहीं है तो यह नाइट्रोजिनस वेस्ट नहीं है तो सियो टू के रिमूव को हम ब्रीधिंग एंड एक्शेंज आफ गैसेज में पड़ी चुके हैं तो यहा अगर हम नाइट्रोजिनस वेस्ट की बात करें तो अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड यह मेजर नाइट्रोजिनस वेस्ट हैं और भी होते हैं लेकिन यह तीन सबसे में हैं और इनका एक्सक्रीशन एनिमल के द्वारा किया जाता है एक्सक्रीशन मतलब बॉड़ी से रिमूवल किया जाता है अब इन तीनों में से अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड में से अगर हम बात करते हैं तो यहां पर अमोनिया सबसे ज़्यादा टॉक्सिक और यह ज़्यादा टॉक्सिक और यह ज़्यादा टॉक्सिक तो इसके रिमूवल में सबसे ज़्याद हमें पानी खर्च करना पड़ेगा लार्ज अमाउंट आफ वाटर इज रिक्वाइड फॉर इट्स रिमॉवल जबकि यूरिक एसिट की बात करें तो ये सबसे कम टॉक्सिक होता है और इसलिए इसके रिमॉवल में सबसे कम पानी खर्च करने की जरूरत पड़ती है और जो एनिमल अमोनिया का रिमॉवल करते हैं उन्हें अमोनोटिलिक है एक्जाम्पल याद रखिएगा मेनी बोनी फिषज जैने आप कहते हैं औस्टीक थिज इकवर्टिक एंफीबीन और इकवर्टिक इंसेक्ट अमोनोटिलिक नेचर आप देखिये जरूरा कि जो एकवर्टिक अनिमल है वो ammonotelic होते हैं क्योंकि ammonia के रिमोल में ज्यादा पानी खर्च होता है अब यह जो ammonia है यह water soluble है यह आसानी से पानी में घुल जाती है और इसका जो excretion है यह diffusion के दोरा होता है diffusion के दोरा या तो body surface से होगा या gill surface से होगा अगर fishes की बात करें जिसे बोनी फिस हैं तो बोनी फिस में जो ammonia का रिमोल होगा वो गill surface से होगा लेकिन अगर aquatic insect को देखें तो यहाँ पर body surface से होगा ammonia mind के form में यह खास बात है ammonia mind के form में ammonia का रिमोल किया जाएगा और kidney ammonia के removal में कोई important role play नहीं करती do not play any significant role in its removal अब बात करते हैं terrestrial organism के बारे में देखे terrestrial organism में पानी को बचाने की जरूद पड़ेगी और पानी को बचाने के लिए वो अलग अलग तरह के और lesser toxic nitrogenous waste का formation करेंगे क्योंकि nitrogenous waste जतना ज़्यादा toxic होगा उसके removal में water उतना ही ज़्यादा खर्च होगा तो terrestrial adaptation में lesser toxic nitrogenous waste बनाने की जरूद पड़ी जैसे यूरिया और यूरिक एसिड और यूरिया और यूरिक एसिड कम टॉक्सिक हैं तो इससे पानी को हम कंजर कर पाएंगे इनके रिमोल में कम पानी खर्च होगा जबकि ammonia के रिमोल में बहुत ज़्यादा पानी खर्च होता है तो अब देखें मैमल जैसे हम लोग many terrestrial amphibian and marine fishes यूरिया को एक्स्रीट करते हैं इस प्रोसेस को यूरियो टेलिजम कहा जाता है और इन एनिमल को यूरियो टेलिक एनिमल कहा जाता है अब मैमल में many terrestrial amphibian और marine fishes में प्रोटीन की metabolism से ammonia produce होता है लेकिन इस ammonia को liver के दोरा convert कर दिया जाता है lesser toxic यूरिया में और फिर इस यूरिया को kidney में भेज दिया जाता है blood के दोरा और kidney में blood को filter करके यूरिया को निकाल लिया जाता है और urine के दोरा इस यूरिया को kidneys के through body से बाहर भेज दिया जाता है साथी साथ कुछ amount में जो यूरिया है उसे kidney matrix में maintain किया जाता है और smallarity को maintain करने के लिए ये भी counter current मा करें जो हम पढ़ेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा अब देखें रेप्टाइल बर्ड और land snail insect की बात करें तो इन में जो nitrogenous waste है ये यूरिक acid होता है इसे यूरिको टेलिजम कहा जाता है और इन animal को यूरिको टेलिक animal कहते हैं यूरिक एसिट सबसे कम toxic है इसलिए यहाँ पर minimum loss of water होता है और यूरिक एसिट का remove पिलेट या paste के form में किया जाता है याँ आप कह सकते हैं यहाँ पर solid urine का remove होता है याँ यहाँ पर water का सबसे कम loss होता है आप देखें कौन कौन से topic यहाँ पर आपको पढ़ने है इस chapter में एक बार एक overview देख लेते हैं यहाँ पर topic देख लीजे आप पहला topic human excretory system यहाँ पर है जो हमें discuss करना है इसके लावा यहाँ पर हमें urine formation को पढ़ना है function of the tubule mechanism of concentration of filtrate regulation of kidney function maturation यानी urine removal role of other organ excretion and disorder के बारे में हम discuss करेंगे तो चली यहाँ पर सबसे पहले हम जान लेते हैं अलग अलग तरह के animal में पाए जाने वाले excretory structure के बारे में तो animal kingdom की अगर बात करें तो animal kingdom में अलग अलग तरह के excretory structure पाए जाते हैं जैसे most of the invertebrate की बात करें ज्यादा तर invertebrate में excretory structure simple tubular form में पाए जाते हैं लेकिन अगर vertebrate की बात करें तो वहाँ पर complex tubular organ पाए जाते हैं जिनें kidneys का नाम दिया जाता और vertebrate पढ़ाते समय मैंने आपको यह बताया भी था आप जाके animal kingdom में देख सकते हैं बेटा जो बच्चे यहाँ पर नए हैं वो यह जान लें कि जो crash course हमारा है यह crash course की video सुबह में 10 बजे upload कर देता हूँ और साम को 5 बजे उसी chapter के question हम discuss करते हैं तो इसलिए आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है इस बात को जानना कि आप अगर crash course यहाँ पर कर रहे हैं तो साम को आप हमारा live session जरूर जोइन करिए वहाँ पर आपको इसी chapter के 75 बेहतरीन question मिलेंगे और अगर आपने chapter को सही तरीके से revise कर लिया है तो आपने question को बहुत आसानी से कर पाएंगे और अपने neat की तयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से आप boost up भी कर सकते हैं साथी साथ यहाँ पर इस chapter को जो मैं discuss कर रहा हूँ मैं एक घंटे में आपको यहाँ पर करा दूँगा खुद इस chapter को आप पढ़ेंगे तो आपको 2-3-4 घंटे लग जाते हैं और बहुत सारी बातें आपके समझ में नहीं आते हैं यहाँ पर हर एक line में आपको explain कर रहा हूँ और एक घंटे के अंदर पूरा topic आपका complete भी हो जाता है आप देखिए जो पिछला chapter में ने breathing and exchange of gases अपलोड किया है पचास मिनट का के अवल topic है तो आपको playlist यहाँ पर बना के दीगई crash course नाम से और उस playlist में आप जाके देखोगे तो 7 वीडियो पहले से uploaded हैं उनको भी जरूर देखिए अगर आप नए ही चैनल पे और चैनल को subscribe जरूर करेंगे आप और like जरूर करेंगे ताकि मुझे भी पता चले कि जो मैं काम कर रहा हूं उससे आपको benefit हो रहा है चले तो देखते हैं जरा यहाँ पर कौन कौन से एक्स्रीटी structure है प्रोटोनेफरीडिया और phlam cell यह platyhelminth में पाए जाते हैं जैसे flatworm की बात करें example planaria flatworm या platyhelminth का इसके अलावा प्रोटोनेफरीडिया या phlam cell rotifer में भी पाए जाते हैं कुछ ennilid में पाए जाते हैं और cephalocodate में that is emphyoxis आपने पढ़ा है अब यह जो प्रोटोनेफरीडिया है यह आइनिक और fluid volume regulation यानि मुख्य रूप से asmo regulation का काम करते हैं यानि बाडी में water balance को maintain करते हैं दूसरा है नेफरीडिया नेफरीडिया अर्थवर्म और दूसरे एनिलेट में पाए जाने वाले structure हैं और यह भी fluid और ionic balance को maintain करते हैं और साथ ही साथ यह nitrogenous waste का removal भी करते हैं यानि यह excretion और asmo regulation दोनों का काम करते हैं अब देखे मालपीजियन टिब्यूल यह मैंने आपको पढ़ाया है मालपीजियन टिब्यूल excretory structure होते हैं ज्यादा तर insect में जैसे कांकरोज की अगर बात करें मालपीजियन टिब्यूल का काम है एक्सक्रीशन करना nitrogen waste का और asmo regulation करना अगला जो point यह मैंने आपको बताया है entenal gland या green gland crustation में पाई जाती हैं जैसे prawn की अगर बात करें तो prawn में entenal gland या green gland पाई जाती हैं और एक और आप याद कर सकते हैं अरेक्नेट की अगर हम बात करते हैं अरेक्नेट में जैसे spider आ जाता है मकड़ी हो गया बिच्छू हो गया वह अरेक्नेट के example है और अगर हम अरेक्नेट की बात करें तो अरेक्नेट में excretion के लिए coxal gland पाई जाती है जब मैंने live session आपको इनों में एक जैसे excretory structure नहीं है अलग-अलग तरह के excretory structure है तो ये बात आप ध्यान रखिएगा चलिए बटागला टॉपिक हमारा है human excretory system चुकि हम human physiology पढ़ रहे हैं इसलिए हम अपने excretory system को पढ़ेंगे अब आप देखे human का digestive system आप पढ़ चुके हो respiratory system पढ़ चुके ये excretory system है चौथा digestive system के दो पार्ट आपने पढ़े थे respiratory system के दो पार्ट आपने पढ़े excretory system का formation करते हैं, यह figure आप देख सकते हो यहाँ पर, इस figure में आपको human का excretory system दिखाये गया, यह आप इसे urinary system कह सकते हैं, जहाँ पर आपको kidney दिखाई गई है, ureter दिखाया गया है, urinary bladder आपको दिखाये गया है, और urethra दिखाये गया है, तो इन ही चारों को मिला के हम human का excretory system कहते हैं, अब इन चारों पार्ट के बारे में सबसे पहले हम kidney के बारे में discuss करेंगे, kidney की अगर बात किये जाए, तो kidney are red is brown colored, यह red is brown color का structure, bean saved, यह bean के saved क्यों होते हैं, यानि जो same होता है, उसके आकार की होती है, और इनकी location बहुत जरूरी है, kidney की location होती between the level of last thoracic and third number vertebra, last thoracic to third number, last thoracic का मतलब है, T12 और third number मतलब L3, तो जो kidneys होती हैं, यह T12 और L3 के बीच में पाई जाते हैं, T12 से लेकर L3 के बीच में इनकी location होती, यह आपको याद करना है, close to dorsal inner wall of abdominal cavity, आपने देखा कि हमारे जो lungs होते हैं, hurt हैं, वो thoracic cavity में, stomach, intestine, liver, kidneys, यह सारे spleen, यह सब abdominal cavity में पाई जाने वाले structure हैं, बैटा साथ में revise मैं इसलिए करा रहा हूँ, ताकि पुराने topic के साथ आप इसे link कर पाएं, अब हर kidney की अगर हम बात करते हैं, तो human, adult human में जो kidney उसकी length होती है, बैटा 10-12 cm, with 5-7 cm, thickness जो मोटा ही है 2-3 cm होती है, और average weight 120-170 gram होता ही, यह आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर, अब अगर हम बात करते हैं, inner conqueo surface की तरफ, तो kidney में एक notch एक खाँच पाई जाती, जिसे hyalum कहा जाता है, और hyalum के थुरू यूरेटर, blood vessel और nerve एंटर करती हैं, figure में आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको जो inner surface पे notch दिखाई गए, यहाँ पर जो notch है, इसी को hyalum कहा जाता है, और यहीं से आप देखिए, कि जो blood vessel, artery और vein यह एंटर करती हैं, और यूरेटर यहीं से राइच करता है, तो वही point यहाँ पर आपको दिया गया, through which, youरेटर, blood vessel and nerve enter, अब हाईलम के अंदर अगर हम बढ़ेंगे, तो हाईलम के अंदर एक broad, funnel safe space होता है, जिसे renal pelvis कहा जाता है, और renal pelvis में कई सारे projection पाये जाते हैं, जिन्हें calyces कहा जाता है, singular form में calyx कहा जाता है, तो अभी अगले page पे एक figure आपको दिया गया, उसमें आपको यह clearly दिखाया गया है, calyces के बारे में, यहाँ आप figure देख सकते हैं, इस figure में आपको दिखाया गया है, कि जो calyces यहाँ पर लिखा हुआ है, यह देखिए, calyces जो यहाँ पर आपको दिया गया है, यह calyces आपको दिखाएगा है, इस तरीके से renal pelvis आपको दिखाएगी, यह देखिए, तो जब आप conqueo surface के अंदर बढ़ते हैं, तो आपको space नज़ा रहाता है, जिससे renal pelvis कहते हैं, और इस renal pelvis में जो इस तरीके projection आपको दिखाएगे हैं, इन projection को calyces के नाम से जाना जाता है, अब देखिएगा, जो kidney की outer layer होती है, यह टफ capsule के दौरा गिरी होती, जिससे renal capsule कहा जाता है, kidney के अंदर दो zone पाये जाते हैं, आउटर zone को cortex कहते हैं, और inner को medulla के नाम से जाना जाता है, जो medulla है, यह divided होता है, conical masses में, जिन्हें medullary pyramid कहा जाता है, और यह medullary pyramid कैलिसेस के उपर लगे रहते हैं, अब इसे figure में आप देख लीज़ें, आप kidney की covering को अगर यहाँ पर देखेंगे, तो आप देख रहें कि यहाँ पर renal capsule के दौरा kidney की covering है, outer part जो आपको दिखाएगा, यह इस cortex और inner part जो मिडला है, और medullary pyramid के form में, तो यह जो structure आपको दिखाएगा, यह medullary pyramid है, और अगर आप इस pyramid को ध्यान से देखेंगे, तो आपको पता चलेगा, यह देखें, यह pyramid है इतना part, और यह pyramid किस के उपर लगा हुआ है, यह कैलिक्स के उपर लगा हुआ हुआ है, यह part कैलिक्स है इतना, और यह देखें, medullary pyramid है, तो जो medullary pyramid है, और कैलिक्स के उपर लगे होते हैं, अब आप देखें, जो cortex reason है, यह वाला cortex reason है, cortex दो medullary pyramid के बीच में धसा हुआ हुआ है, cortex medullary pyramid के बीच में insert कर जाता है, और इसे renal column कहा जाता है, तो renal column cortex का वो part है, जो medullary pyramid के बीच में extend कर जाता है, cortex extend in between the medullary pyramid, as renal column, renal column जिन्हें कहा जाता है, columns of bertini, तो चाहे आप इन्हें renal column कही है, और चाहे column of bertini, आप इन्हें कह सकते हैं, अब human में one pair kidney, spice आती हैं, और अगर हम एक kidney की बात करें, तो हमारी एक kidney में एक million, जान दीजेगा, एक million यानि 10 लाख complex tubular structure होते, जिन्हें nephron कहा जाता है, हमारी एक kidney में 10 लाख nephron है, यानि दोनों kidney में मिलाके 20 लाख nephron हो जाएंगे, और इन्हें functional unit कहा जाता है, तो kidney, kidney की जो functional unit है, वो nephron है, neural system की functional unit को neuron कहा जाता है, अब एक nephron के दो पार्ट होते हैं, एक को कहा जाता है, glomerulus और दूसरे को renal tubule के नाम से जाना जाता है, अब जो glomerulus से ये क्या है जरा देखिए, glomerulus से tuft of capillaries, यानि ये capillaries का घुच्छा है, capillaries क्या है, blood visual होती है, तो capillaries का घुच्छा glomerulus होता है, जो की बना होता है afferent arteriol से, glomerulus afferent arteriol से, बना afferent arteriol क्या है, this is a fine branch of renal artery, ये renal artery के एक बहुत पतली सी branch है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये renal artery आपको दिखाई गए, और renal artery की पतली ब्रांच को, afferent arteriol कहा जाता है, और यही afferent arteriol, glomerulus का formation करता है, blood को अवे ले जाने का काम, efferent arteriol के दोरा किया जाता है, यानि glomerulus की तरफ blood कौन ले के आता है, afferent arteriol और ले कौन जाता है, efferent, e for efferent, e for exit, यानि glomerulus से blood अवे ले जाने का काम, efferent arteriol के दोरा किया जाता है, figure में ज़र आप देखेंगे यहाँ पर, तो आपको सारी चीज़ें नजर आ जाएंगी, यह देखे, आपको यहाँ पर यह glomerulus दिखाया गया है, that is glomerulus, जो की टफ्ट है, पुरा गुच्छा यहाँ पर बना हुआ इस तरीके से, और यह देखी, that is efferent arteriol, जो blood को glomerulus की तरफ लेके आती है, और यह देखी, यह efferent arteriol आपको दिखाई गई है, जो blood को glomerulus से अवे ले जाने का काम करती है, बहुत ज़्यादा important है, अच्छी तरीके से इसे आप ध्यान रखेंगे, अब देखिए, जो renal tubule है, renal tubule की सुरुवात होती है, पहला पार्ट आपका glomerulus हो गया, nephron का जो दूसरा पार्ट हो, renal tubule इसकी सुरुवात होती, double world cup like structure से, जिसे baumine capsule के नाम से जाना जाता है, और यह जो baumine capsule होता है, यह glomerulus को enclose करता है, figure में अगर आप देखें, तो यहाँ पर आपको देखिए, baumine capsule दिखाएगे है, यह जो baumine capsule है, यह वाला structure, baumine capsule glomerulus को घेर लेता है, और इन दोनों को अगर हम मिला लें, तो malpiesian carpuscle के नाम से जाना जाता है, यानि glomerulus along with baumine capsule, is called malpiesian body, और renal carpuscle, और यह malpiesian carpuscle है, लेकिन malpiesian tubule नहीं है, देखें, malpiesian body हम लोगों है, लेकिन malpiesian tubule, insect में, कांकरोच में पाएज आते हैं, तो इसका एक figure और आपको दिया गया, उसको भी आप देख लीजे यहाँ पर, यह malpiesian body या renal carpuscle का figure है, जिसमें आपको, यह glomerulus दिखाए गया है, और यह baumine capsule आपको दिखाए गया है, तो इन ही को मिला के, इन ही को मिला के, यहाँ पर malpiesian body या renal carpuscle, या malpiesian carpuscle के नाम से जाना जाता है, तो टिबियूल का जो पहला पार्ट हो गया, रिनल टिबियूल का पहला पार्ट है, baumine capsule, अब baumine capsule के आगे का जो हिस्सा है, उसे कहते हैं, proximal convoluted tubule, जो की highly coiled होता है, तो जो baumine capsule है, यह open करता है, proximal convoluted tubule में, जो की highly coiled portion होता है, यह figure में आपको यहाँ पर दिखाया भी गया है, that is proximal convoluted tubule, अब जो proximal convoluted tubule है, यह आगे चलके open होता है, henlase loop में, henlase loop open होता है, distal convoluted tubule, DCT reason में, और यहाँ पर जो DCT है, यह आपका आखरी पार्ट होता है, nephron का, तो nephron में जो दो पार्ट आपको बताएंगे, पहला पार्ट glomerulus, दूसरा renal capsule, renal capsule, sorry, renal tubule, जो renal tubule उसके चार पार्ट होगे, baumine capsule, PCT, henlase loop और DCT, चार reason यहाँ पर हो जाएंगे, तो चले PCT के आगे हम बढ़ते हैं, PCT के बाद जो दूसरा structure आपको मैंने बताएं, that is handlase loop, और handlase loop होता है, hair pin shape, चिम्टी के आकार का होता है handlase loop, और यह handlase loop, renal tubule का अगला पार्ट है, तीसरा पार्ट है, पहला पार्ट, baumine capsule renal tubule का, दूसरा पार्ट PCT, और तीसरा handlase loop हो जाएगा, handlase loop में दो limb पाई जाती, एक को descending कहते हैं, और एक को ascending limb के नाम से जाना जाता है, figure में भी आप चाहें तो देख सकते हैं, इस figure में देखें, आपको दिखाई गई है, that is descending limb of the loop of handle, और ascending limb of loop of handle, यह descending है, और यह ascending limb आपको दिखाई गई है, अब जो ascending limb होती है, loop of handle की, यह दूसरे highly coil tubular region में open करती, जिससे distal convoluted tubule या DCT कहा जाता है, और जो DCT है, यह nephron का आखरी पार्ट है, अब कई सारे DCT, अलग-अलग nephron के जो कई सारे DCT होंगे, यह एक straight tube में enter करते हैं, जिससे collecting duct कहा जाता है, और जो collecting duct हैं, यह converge होके, मेनी collecting duct, इकठी होके renal pelvis में open करती है, medullary pyramid से होते हुए, तो medullary pyramid और calic से होते हुए, collecting duct, renal pelvis में आके open कर जाती है, और जड़ा figure में आप यहाँ पर अगर देखेंगे, तो आपको collecting duct दिखाई गई है यहाँ पर, यह देखें, जो DCT reason आपको दिखाया गया, distal convoluted tubule, यह collecting duct में open करता है, यह structure आपको collecting duct यहाँ पर दिखाया गया है, और collecting duct में कई nephron, जैसे यह किसी दूसरे nephron का DCT open हो रहा है, यह तीसरे nephron का DCT open हो रहा है, तो कई nephron के DCT एक common tube में open करते हैं, जिससे collecting duct के नाम से जाना जाता है, अब ध्यान दीजेगा यहाँ पर, आपने दो पार्ट पढ़ें nephron के, एक पढ़ा glomerulus, दोसरा renal tubule, renal tubule के आपने चार पार्ट पढ़ें, एक आपने पढ़ा baumine capsule, दोसरा PCT, तीसरा है, लेज लूप चौथा DCT, अब जो malpesian carpuscle है, malpesian carpuscle में glomerulus आ गया, baumine capsule आ गया, PCT और DCT, यह reason nephron में, nephron की यह पार्ट, cortex reason of kidney में पाया जाते हैं, इसे cortical reason भी कहा जाता है, और cortex outer reason, medula inner region, जबकि loop of family की बात करें, यह endless loop, यह medula reason में dip करता है, तो यह बात बहुत अच्छे से धान रखेंगें, और इतना मत याद करें, क्योंगा आप loop of family को याद रखें, वो medula में है, बाकी सारे पार nephron के कहां पर पाये जाते हैं, कॉर्टेक्स में पाये जाते हैं, अब ज़्यादा तर nephron की बात करें, in majority of nephron, ज़्यादा तर nephron में loop of family बहुत ही छोटी होती है, और medula में बहुत कम दूरी तक जाती है, ऐसे nephron को cortical nephron कहा जाता है, क्योंकि इनका ज़्यादा तर हिसा cortex में present होता है, medula के अंदर गहराई तक पहुँच जाती, इन्हें ज़्यादा मेडूलरी नेफ्रोन कहा जाता है, तो हमारे नेफ्रोन दो तरह के हैं, cortical nephron and juxta medullary nephron, अब देखेगा यहाँ पर, अब जो different arteriol है, आप जानते हैं कि different arteriol, glomerulus से blood away ले जाने का काम करती है, तो जो different arteriol है, यह glomerulus से emerge करती है, और एक capillary का network बनाती है, renal tubule के चारों तरफ, यह renal tubule के चारों तरफ capillary का network बनाती है, जिससे peritubular capillaries के नाम से जाना जाता है, अगर मैं आपको figure दिखाओ, तो यहाँ पर figure आपको दिया गया है, ज़र आप figure देखेगा, peritubular capillaries, आप देखेंगे कि यहाँ पर जो different arteriol है, यह different arteriol है, और यह different arteriol है, देखें पूरा एक network बना रही यहाँ पर, चारों तरफ nephron के, तो इसी network को कहा जाता है, peritubular capillaries, इसका नाम है peritubular capillaries, अब इस peritubular capillaries का वो हिस्सा, जो की आप देखें यहाँ पर handlage loop के around, यह handlage loop है जो yellow color से दिखाई गई है, handlage loop के around जो peritubular capillaries का part होता है, that is called wasa recta, तो wasa recta actually part है किसका, peritubular capillaries का, जो peritubular capillaries का part, handlage loop के around होता है, उसे wasa recta कहा जाता है, तो peritubular capillaries का एक छोटा सा हिस्सा, handlage loop के parallel पाया जाता है, जिसे wasa recta कहा जाता है, और यह u-shape का है, ध्यान रखिएगा wasa recta u-shape का है, stomach j-shape का है, diodinum c-shape का है, सब कुशन खूब पूछा जाते हैं, और यह जो wasa recta है, यह absent होता है, यह highly reduced होता है, cortical nephron, cortical nephron, अभी just मैंने उपर आपको बताया, तो cortical nephron में वasa recta, या तो नहीं होगा, या फिर होगा, तो बहुत ही reduced form में present होगा, अगले topic पे चलते हैं, that is urine formation, जो nephron है, nephron के दोरह urine का formation किया जाता है, urine formation में तीन में प्रॉसेस होते हैं, पहला है glomerular filtration, दूसरा है reabsorption, और तीसरा है secretion, और यह nephron के अलग-अलग पार्ट में होते हैं, तो चलिए, पहले step से हम सुरुआत करते हैं, जो पहला step है, urine formation का, that is filtration of blood, और इसी को glomerular filtration कहा जाता है, क्योंकि यह part, पहला जो step है, यह glomerular filtration किया जाता है, अब एक मिनट में, किड्नी के दौरा, 1100-1200 ml blood को filter किया जाता है, किड्नी एक मिनट में, 1100-1200 ml blood को filter करती हैं, और यह actually, जो cardiac output होता है, उसका करीब, करीब 1-5th या 20% होता है, आप जानते हैं कि जो cardiac output होता है, वो 5000 ml होता है, और 5000 ml का अगर लगभग 20% आप calculate करेंगे, तो 1000 ml आएगा, यहाँ पर 1100-1200 ml value, आपको दीगे, इसलिए roughly लिखा हुआ है, च्योंकि actual value तो 1000 ml आएगी, और यहाँ पर लिखा था blood pump out by each ventricle of the heart in a minute, तो एक minute में एक ventricle जो blood pump करता है, उसी को हम cardiac output कहते हैं, और यह मैंने पिछली lecture में आपको पढ़ाई थी, बिटा, अगर आपने पिछला chapter revise नहीं किया है, तो CRESS course की playlist में जाके, उस chapter को जरूर revise कर लें, आपको यह बात और अच्छे से समझ में आ जाएगी, अब जो filtration होता है, वो जिस pressure के दौरा होता, उसे कहते है, glomerular capillary blood pressure, इस pressure की वज़े से blood का filtration होता है, तीन layer के थुरू, पहली layer है endothelium of glomerular blood vessel, जो glomerulus है, उसकी जो endothelium, endothelium या epithelium है, यह पहली layer हो गई, दूसरी layer हो जाएगी, epithelium of bombon capsule, और तीसरी basement membrane, उन दोनों layer के बीच में, इन तीनों को मिला के कहते हैं, filtration membrane, आपने breathing and exchange of gases में पढ़ा है, diffusion membrane के बारे में, वो भी तीन layer से बनी, लेकिन वहाँ पर आपको basement substance दिया गया था, यहाँ पर basement membrane दी गई, इस बात को थोड़ा साब ध्यान दीजिएगा, अब जो bombon capsule में पाई जाने वाली epithelial cell है, इने podocyte कहा जाता है, और podocyte का arrangement होता है, intricate manner में, intricate का मतलब है, यह इस तरीके से arrange होती, कि इनके भी छोटे-छोटे space शूट जाते हैं, इन membrane के थूँ होता है, जो तीन membrane आपको बताई गई, और इनके filtration होने से, filtration होने से जो blood है, blood filter होके, baumine capsule के lumen में पहुँच जाता है, और जो filtration होने के बाद, fluid baumine capsule के अंदर पहुँचता है, उसे glomerular filtrate के नाम से जाना जाता है, that is called glomerular filtrate, अब glomerular filtrate में क्या होता है, यह आप जान लीजे, glomerular filtrate is equal to plasma minus protein, यानि blood के plasma में जितने component होते हैं, जो आपने पिछले chapter में blood में पढ़ा था, वो सारी चीज़े filter होके आज आती हैं, कि यह बाद प्रोटीन को छोड़ कर, तो वही लिखा है, कि blood is filtered, blood is filtered through these membranes, that almost all the constituent of plasma, except the protein, pass on to the lumen of bomin capsule, therefore it is considered as a process of ultra filtration, ultra मतलब, बहुत ही सूच में यहां पर, ऐसा हैंने कि पूरा blood, bomin capsule के lumen में पहुंचता है, जो plasma है, उसमें बड़ी वाली protein को छोड़ के, बाकी पार जैसे plasma में water था, nutrient थे, minerals थे, वो सारी चीज़ें आपको, कहां पर मिल जाएंगी, bomin capsule के lumen में, बड़ी वाली plasma protein जैसे, fibrinosan को, globulin को छोड़ कर, चलिए, अब बात करते हैं यहां पर, एक मिनट में, 1100 से 1200 ml blood को filter किया जाता है, और 1100 से 1200 ml blood को filter करने के बाद, जो filtrate बनता है, जो glomerular filtrate बनता है, एक मिनट में, दोनों kidneys के दोरा, उसे GFR या, glomerular filtration rate कहा जाता है, देखे, दोनों kidneys के, 20,00,000 नेफरोन, एक मिनट में, 1100 से 1200 ml blood को छानते हैं, और 125 ml filtrate का formation करते हैं, इसी 125 ml filtrate को, GFR कहा जाता है, ये पर मिनट, अगर पर डे में, आप calculate करेंगे, तो ये 180 l per day value आजाएगी, यानि हमारी दोनों kidneys, 24 गंटे में, 180 l filtrate का formation करते हैं, अब, हमारी kidney के अंदर, एक ऐसी mechanism पाई जाती है, जिसके दोरा, glomerular filtration rate को, regulate किया जाता है, और इनमें से एक mechanism है, that is, juxtaglomerular apparatus JGA, JGA है क्या ये जान लीजी, JGA एक special sensitive region है, जो बना होता है, distal convoluted tubule, और afferent arteriol के, contact के दोरा, जिस जगे पर distal convoluted tubule, और afferent arteriol, बहुत अच्छी तरीके से याद करेंगे, distal convoluted tubule, और afferent arteriol, जहाँ पर contact में आते हैं, वहाँ पर JGA बनता है, और अगर, GFR में कोई कमी होती है, तो जो juxtaglomerular apparatus JGA, उसकी जो JG cell हैं, वो activate हो जाती है, और renen को release करती हैं, यहाँ पर renen hormone है, आपने digestion में, जो renen पढ़ा था, उसकी spelling अलग थी, renen है, यह glomerular blood flow को stimulate करता है, और GFR normal होता, कैसे अभी regulation में हम discuss कर लेंगे, अब एक दिन में 180 liter filtrate का formation हुआ, लेकिन जो urine हम release करते हैं, वो 1.5 liter है, यानि 180 का करीब 1% से कम हिस्सा urine में convert होता है, देखे बेटा, 180 का अगर आप 1% निकालोगे, तो 1.8 liter आएगा, यानि जो 180 liter filtrate बना, उसका 1% से कम हिस्सा urine में convert होता है, इसका मतलब क्या हुआ, कि जो 99% से ज़्यादा, 99% से ज़्यादा जो filtrate है, वो फिर से reabsorb कर लिया जाता है, renal tubule के दोरा, यानि पूरा filtrate urine में change नहीं होता है, पहले step में जो filtrate बना, उसका केवल 1% से कम हिस्सा urine में change होता है, 99% को reabsorb कर लिया जाता है, तो दूसरा जो step है, urine formation में, that is reabsorption, अब, जो reabsorption है, ये renal tubule की epithelial cell करती है, और ये अलग-अलग पार्ट में अभी हम पढ़ेंगे PCT हो गया, इसके लिए DCT reason हो जाएगा, हेंलेज लोप हो जाएगा, ये अलग-अलग पार्ट नेफरॉन के, active या passive mechanism के दोरा reabsorption का काम करते हैं, जैसे example के तोर पे आप याद रखेंगे, glucose, amino acid और sodium, इनका reabsorption active mechanism से होता है, जबकि nitrogenous waste का reabsorption, reabsorption passive transport के दोरा होता है, वैसे अगर आप याद करिए, तो sodium का जो absorption आपने पढ़ा था, digestion में वो भी active था, और reabsorption भी active यहाँ पर है, reabsorption of water, also occur passively in the initial segment of nephron, पेटा initial segment का मतलब PCT reason की बात हो रही है, PCT में water का जो reabsorption है, ये passive तरीके से होता है, जबकि glucose, amino acid और sodium का reabsorption, active mechanism के दोरा होता है, तो अभी हम इसको और detail में discuss करेंगे, अब आते हैं तीसरे step पर, तीसरा जो step है वो है secretion, पहला step था filtration, दूसरा reabsorption, तीसरा secretion, तो secretion में जो renal tubule की सिल है, ये कुछ substance को secret करती है, जैसे hydrogen ion, potassium ion और ammonia को filtrate में फिर से डाल देती है, देखे, secretion उन चीजों का किया जाता है, जो गलती से या तो reabsorbe हो गई, या फिर जिनकी जरुवत बाडी में नहीं है, और tubular secretion, urine formation में एक important step है, क्योंकि tubular secretion maintain करता है, ionic and acid based balance of the body fluid, यानि हमारा जो blood है, उसका जो ionic balance है, acid based balance है, उस secretion के द्वारा maintain किया चाता है, अगला topic बेटा हमारे function of the tubule, tubule में आपने देखा था, PCT reason, hand lase loop, DCT, ये सब tubule के part होते हैं, तो इन ही के बारे में हम discuss करने जा रहा है, पहला जो part है, that is proximal convoluted tubule PCT reason, देखें जो bauman capsule, उसका काम तो filtration था, जो की हो चुका है, अब बागी part को हम देखते हैं, अब देखें सबसे पहली बात, कि PCT is lined by simple cuboidal brush border epithelium, और brush border होने की वज़े से, ये surface area को बढ़ा देते हैं, reabsorption के लिए, intestine में भी आपने brush border देखा था, और वहाँ भी absorption के लिए, surface area बढ़ गई थी, अब nearly all the essential nutrients, यानि आप कह सकते हैं, 100% जो glucose है, amino acid है, उनका reabsorption 70 to 80% electrolyte, 70-80% जो electrolyte है, जैसे sodium and water, 70-80% उनका reabsorption PCT में हो जाता है, बहुत खास है, खुब पूछा जाता है, सामको जो live session हम करेंगी, उसमें इस chapter के 75 question हम discuss करेंगे, और आपके लिए बहुत जरूरी होंगे, उसके लिए theory part पे थोड़ा सा ध्यान जरूर आप दीजे, अब PCT maintain करता है, pH and ionic balance of body fluid को, by the selecting secretion, यह secretion करता है, hydrogen ion का, ammonia का, और potassium ion का, into the filtrate, और absorption करता है, bicarbonate ion का from it, दूसरे पार्ट पे चलते हैं, that is hand-laced loop, hand-laced loop की बात करें तो, hand-laced loop की दो limb आपको बताईगे, ascending और descending, और इनमें reabsorption minimum होता है, ascending limb में, यानि सबसे कम reabsorption, ascending limb में होता है, hand-laced loop की, लेकिन, hand-laced loop एक important role play करता है, high osmolarity को maintain करने में, medullary interstitial fluid के अंदर, यानि अभी आप पढ़ोगे, जब counter current mechanism, तो आप देखोगे की, cortex की तुल्ला में, medulla के अंदर, चार गुना ज़्यादा osmolarity होती है, outer cortex में, 300 mili asmol per litre के osmolarity होती है, और inner medulla में, 1200 mili asmol per litre के osmolarity होती है, और उसको maintain करने का काम, hand-laced loop कैसे करती हैं, या भी आप counter current mechanism में पढ़ोगे, अब यहाँ पर बहुत खास बात है कि, descending limb of loop of hand-laced permeable to water, but almost impermeable to electrolyte, और इस वज़े से, जब filtrate descending limb में नीचे की तरफ जाएगा, तो पानी reabsorb होता जाएगा, और जब पानी filtrate से निकलता जाएगा, तो obvious है कि, यह filtrate को concentrate कर देगा, तो जैसे-जैसे descending limb में, filtrate नीचे की तरफ जाएगा, वो concentrate होता जाएगा, अब आज़ाई ascending limb में, ascending limb में उल्टा करना, ascending limb is impermeable to water, but allows transport of electrolyte actively or passively, therefore, अब इसलिए जब concentrated filtrate उपर की तरफ जाएगा, ascending limb में, तो यह dilute होता जाएगा, क्योंकि water reabsorb नहीं होगा, लेकिन जो electrolyte है, वो reabsorb हो जाएगे, और जब electrolyte को आप हटाते जाओगे, filtrate से तो वो dilute होता चला जाएगा, due to passage of electrolyte to the medullary fluid, अब आते हैं DCT reason की बात करते हैं, बतलब DCT reason को अगर हम देखें, तो DCT reason में लिखा है, conditional reabsorption of sodium and water, conditional मतलब यहां condition है, सर्त है, सर्त क्या है, हार्मोन की सर्त है, यानि जब तक हार्मोन नहीं होगा, तब तक यहां पर reabsorption नहीं होगा, DCT reabsorption, bicarbonate आयन का भी करता है, और secretion करता हाइड्रोजन आयन का, potassium आयन का, और ammonia का, pH को और sodium potassium balance को maintain करने के लिए, अब ज़रा ध्यान दिजिएगा, हार्मोन की बात मैंने आपर की, अभी हम regulation में पढ़ेंगे, लेकिन अभी जान लीजिए, कि sodium के reabsorption के लिए, हार्मोन की ज़रुवत है, eldosteron, जो की adrenal cortex से निकलता है, और water के reabsorption के लिए, ज़रुवत होगी, ADH की, जिसका secretion होता है, posterior pituitory से, तो इसको भी आगे हम चलके discuss करेंगे, अब यहाँ पर हम बात करेंगे, collecting duct के बारे में, देखें, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कि जो collecting duct है, ये nephron का part नहीं है, ठीक है, ये nephron का part नहीं है, nephron का आखरी part, DCT reason होता है, तो collecting duct क्या करता है, collecting duct cortex से लेके, medulla तक extend करता है, cortex से लेके, medulla के inner part तक extend करता है, और collecting duct में, large amount of water reabsorb होता है, और इस तरीके से, concentrated urine बनती है, urine टर्म हम पहली बार, collecting duct में यूज़ करते हैं, साथ ही साथ, इस region से, small amount में, urea निकलता है, जो की, medullary interstitium में पहुँशता है, और यह, asmolarity को maintain करने के लिए, जरूरी ज़रूरी, just अगला जो topic है, mechanism of concentration of filter, उसमें हम इसे discuss करेंगे, साथ ही साथ, यह reason, pH को maintain करने में, और साथ ही साथ, ionic balance को maintain करने में, important role play करता है, by selective secretion of hydrogen potassium ion, अब figure में जरा आप देखिएगा, figure में NCRT ने यहाँ पर सारी चीज़े आपको दिखाईए, अब इस figure को पढ़ना आपको आना चाहिए, देखिए, इस figure में आपको क्या कहा गया है, आप जरा देखिएगा PCT reason को, PCT reason में आपको यह दिखाई दे रहा है, यहाँ पर की, bicarbonate, NACL, water, nutrient, देखिए, arrow away लगा होगा, तो इसका मतलब होगा, reabsorption करना, arrow away है, तो absorption होगा, if or away, if or absorption, और अगर arrow towards लगा हुआ है, तो इसका मतलब होता है, secretion, तो आप देखिए, PCT reason में आप देखेंगे, तो hydrogen ion, ammonia का और potassium, गलत NCRT ने figure में लगाया है, यह actually potassium ion में, arrow towards लगा होना चाहे था, अवे लगा दिया गे, अवे बता रहा है, reabsorption को जो की गलत है, तो आप देखिए, bicarbonate का, NACL का, water का, nutrient का, reabsorption होता है, hydrogen ion, ammonia और potassium ion का, secretion किया जाता है, TCT में देख लीजी, NACL, water और bicarbonate का, reabsorption हो रहा है, arrow away लगी हुई है, और towards लगी है, मतलब secretion यहाँ पर हो रहा है, फिर आप देखिए, यहाँ पर, जो descending limb है, loop of in-lay की, water का, reabsorption हो रहा है, जो ascending limb है, NACL का reabsorption हो रहा है, और साथ ही, collecting duct को, अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर, water का reabsorption हो रहा है, और small amount में, urea, middlery interstitium में पहुंचता है, तो यह figure, बहुत important, ज़्यादा तर बच्चे, इसको, पढ़ना नहीं जानते हैं, इसलिए मैंने आपको बताए, कि इसको पढ़ने का तरीका क्या है, aero away तो reabsorption, towards तो secretion हो जाएगा, चलिए बटा, अगला topic हमारा है, mechanism of concentration of the filtrate, यानि filtrate को हम किस तरीके से, concentrate करते हैं, देखे, filtrate जितना concentrate होगा, उतना ही water को हम conserve कर पाएंगे, और mammal जो कि terrestrial है, इसलिए इन्हें पानी बचाने की जरूरत है, इसलिए filtrate को हमें concentrate करना पड़ेगा, ताकि concentrated urine बने, और उसके remove में कम से कम पानी खर्चो, तो mammal के अंदर ये छमता पाई जाती, कि वो concentrated urine को produce करते हैं, और इस concentrated urine को produce करने में, जो hand-lase loop हैं और wasa recta है, ये significant role play करते हैं, तो इन दोनों का role यहाँ पर हमें जानना है, अब देखिए, अगर हम hand-lase loop की बात करते हैं, तो इसके जो दो limb हैं, दोनों में filtrate का flow है, ये opposite direction में होता है, और opposite direction में flow होने को counter current कहा जाता है, counter का मतलब opposite current का मतलब flow, तो आप देखेंगे जरा यहाँ पर figure भी NCRT ने आपको दिया है, इस figure में आपको hand-lase loop की दोनों limb दिखाई गई है, आप देखिए, descending limb में downward flow हो रहा है, filtrate का और ascending में upward हो रहा है, upward और downward, दोनों की direction एकदम opposite है, इसी को हम कहते है counter current, अब इसी तरह से अगर हम वासा रेक्टा की बात करते हैं, जो वासा रेक्टा की दो limb हैं, वासा रेक्टा की दोनों limb में जो blood का flow है, ये भी opposite direction में होता है, इसका मतलब यहाँ पर भी counter current pattern पाया जाता है, तो यहाँ पर दो counter current हैं, एक वासा रेक्टा के अंदर है, और दूसरा handlage loop के अंदर है, वासा रेक्टा वाला figure भी आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ये वासा रेक्टा आपको दिखाई गई है, यह vasa recta और vasa recta में आप देखिए जो descending limb है इसमें blood नीचे की तरफ flow हो रहा है और ascending limb में उपर की तरफ blood flow हो रहा है opposite direction में flow हो रहा है that is counter current तो एक counter current यहाँ पर handlage loop में और दूसरी vasa recta में है अब देखिए अब देखिए बटा जो handlage loop है और vasa recta इनके बीच close contact होता दोनों नजदीक पायते है proximity का मतलब नजदीक और दोनों में counter current भी पाया जाता है तो proximity की वज़े से और counter current की वज़े से जो medullary interstitium है जो inner medullary reason है वहाँ पर asmolarity बढ़ जाती है तो asmolarity बढ़ने के दो कारड़ आपको बताएगे है proximity और counter current अब यहाँ पर जो asmolarity है वो cortex reason में आप देखोगे तो 300 mili asmol per liter है और inner medullary reason की अगर बात करें तो वहाँ पर 1200 mili asmol per liter asmolarity पायी जाती है figure में आपको मैं दिखा दू यहाँ पर क्योंकि figure ज़्यादा तर बच्चे समझ नहीं पाते हैं जब खुद पढ़ते हैं आप देखें ज़रा यहाँ पर अगर आप यहाँ पर cortex reason की बात करें यह cortex आपको दिखाएगे तो cortex में आश्मोलरिटी 300 mili asmol per liter है अब आप cortex से medullary की तरफ चलो तो जो inner medullary आप देखोगे यहाँ पर 1200 mili asmol per liter asmolarity है तो 300 से नीचे गए 600 हो गई फिर out नीचे गए medullary में 900 हो गई फिर 1200 हो गई तो आप देखते हैं आश्मोलरिटी चार गुना हो जाती है और यह आश्मोलरिटी चार गुना क्यों हो गई इस counter current की वज़े से और proximity की वज़े से दोनों अलग अलग दिखायत हो गए दूर दूर वासा रेक्टा और हैंलेज लोप लेकिन दोनें दूसरे के नजदीक पाये जाते हैं अब देखिए यह जो cortex और medulla के बीच में आपको आस्मोलरिटी का अंतर दिखाएगा अंतर को ही gradient कहा जाता है यहाँ पर 300 है यहाँ 1200 यह difference है और इसी difference को gradient कहते हो यह gradient NACL और यूरिया maintain करते हैं कौज करते हैं अब NACL कैसे कौज करता है देखिए NACL is transported by ascending limb of enlace loop which is exchanged with the descending limb of wasa recta NACL is returned to interstitium by the ascending portion of wasa recta देखिए गजरा NACL को जो NACL है यह NACL आप देखिए जो ascending limb है enlace loop की यहाँ से NACL निकल रहा है और यह NACL कहाँ पर आ रहा है descending limb यह आपको दिखाएगी descending limb of wasa recta तो ascending limb of enlace loop से ascending limb of enlace loop से जो NACL निकलता है यह कहा जाता है descending limb of wasa recta में और यहाँ से होते हुई यह देखिए NACL यहाँ से वापस फिर kidney के medullary interstitium में आता है कहां से from the ascending limb of wasa recta यही language में NCRT ने आपको लिख के दिया है दूसरा देखिए यहाँ पर similarly इसी तरह small amount of urea enter the thin segment of ascending limb of enlage loop which is transported back to interstitium by collecting tubule इसको figure में देखिएगा जरा करें यहाँ पर urea जो collecting duct है यहाँ से urea निकला और यह urea यह देखिए यह urea enter करेगा ascending limb of enlage loop के thin segment में और यहाँ से होता हुआ यह इस तरीके से आगे बढ़ेगा और यहाँ से होता हुआ collecting duct में आया और collecting duct से इस urea को वापस कहां भेज दिया गया kidney interstitium में middle region में भेज दिया गया तो आप देख रहें कि NACL और urea दोनों ही kidney के interstitium में पहुँशते हैं middle region में पहुँशते हैं और यह जो transport हो रहा है NACL और urea का इस transport में मदद करता है हेलेज लोप और वासा रिक्टा का special arrangement इनका special arrangement यहाँ पर है और इसी को हम कहते हैं counter current mechanism इस mechanism के दोरा एक concentration gradient बन गया इसकी वज़े से gradient बन गया आप देखें cortex और medulla के बीच में gradient बन गया gradient का मतलब हमें जो water है collecting duct से collecting tubule से वो आसानी से reabsorb हो जाएगा और जब collecting duct से water reabsorb हो जाएगा तो filtrate concentrate हो जाएगा यानि concentrated urine बन जाएगी जो initial filtrate बनता है उसकी तुलना में initial filtrate की तुलना में जो human urine होती है वो चार गुना ज़ादा concentrated है दो बाते ध्यान रखिएगा यहाँ पर पहली चीज की cortex की तुलना में cortex की तुलना में जो medular reason है यहाँ पर चार गुना ज़ादा gradient है और साथी initial filtrate की तुलना में जो urine होती है वो चार गुना ज़ादा concentrate होती एक साथ याद रखेंगे तो गलती नहीं होगी आपसे चलिए पर आगले टॉपिक पर चलते है that is regulation of kidney function अब देखे regulation आप चौथी बार पढ़ रहे है regulation of digestion आपने पढ़ा regulation of respiration पढ़ा regulation of cardiac activity पढ़ा regulation of kidney function आप पढ़ रहे है तो आप देखे ज़र यहाँ पर जो kidney के function का regulation है यह हार्मोनल feedback mechanism के दोरा होता है नहीं हार्मोनल कंट्रोल यहाँ पर है और यहाँ पर तीन structure important है एक hypothalmas, दूसरा जेजी और तीसरा हर्ट तो hypothalmas, जेजी और हर्ट के दोरा regulation है सबसे पहले hypothalmas से सुरुआत करते हैं अब देखे हमारी बाड़ी में कुछ asmo receptor पाए जाते हैं asmo receptor महसूस कर सकते हैं या यह receptor activate होते हैं अगर blood volume में कोई change हो body fluid volume में कोई change हो या ionic concentration में कोई change होगा तो asmo receptor activate हो जाएंगे जैसे excessive loss of fluid from the body अगर हमारी body से urine के दोरा ज्यादा मातरा में water का loss हो रहा है तो asmo receptor activate हो जाएंगे और इनके activate होने से hypothalmas stimulate हो जाएगा और यह release करेगा ADH नाम का hormone या vasopression from the neurohypophysis जिसे posterior pituitary कहते हैं तो hypothalmas posterior pituitary से ADH या vasopression को release कराएगा और जो ADH hormone है ADH help करेगा water को reabsorb करने में from later part of the tubule बेटा यहाँ पर later part का मतलब है DCT reasons से और collecting drugs से क्योंकि अभी मैंने पढ़ा है था DCT में conditional reabsorption वहाँ पर condition क्या मैंने बताई थी हार्मोन की condition है और जब ADH की मदद से water reabsorb हो जाएगा तो water का loss नहीं होगा यानि diuresis को रोक दिया जाएगा diuresis का मतलब होता है ज्यादा मात्रा में urine के साथ water का loss होना तो ADH diuresis को रोकता है अब जब ADH water को reabsorb करेगा तो इसकी वज़े से जो blood volume है ये increase हो जाएगा body fluid volume increase होगा और जब volume बढ़ेगा तो asmo receptors switch off हो जाएगे और asmo receptors switch off होंगे तो ADH का जो secretion है वो suppress कर दिया जाएगा और feedback complete हो जाएगी साथ ही साथ ADH hormone constrictory effect cause करता है blood vessel की ओपर यानि blood vessel को constrict करता है अब जब blood vessel को सिकोड दिया जाएगा तो blood vessel के सिकोडने की वज़े से constriction की वज़े से blood pressure बढ़ेगा और blood pressure बढ़ने की वज़े से glomerular blood flow बढ़ जाएगा और इसकी वज़े से GFR increase करेगा तो GFR पे भी ADH का यहाँ पर important effect होता है अब आते हैं दूसरे mechanism पे that is JZA JZA की अगर हम बात करते हैं तो JZA मैंने आपको बता ही दिया है कैसे बनता है अब अगर glomerular blood flow कम हो जाए या glomerular blood pressure कम हो जाए या GFR कम हो जाए तो GFR के कम होने से JG cell activate हो जाएंगे और यह renen नाम का hormone release करेंगी जो angiotensinogen नाम की protein को angiotensinogen protein कहाँ पे है बलड में है इस angiotensinogen को renin पहले angiotensin 1 में convert करेगा और फिर angiotensin 2 में change करेगा अब जो angiotensin 2 है यह powerful बहुत अच्छे स्याद करेगा vasoconstrictor है जो glomerular blood pressure को increase करता और इस तरीके से GFR बढ़ जाता है अब angiotensin 2 adrenal cortex को भी activate करता है aldosterone को release करने के लिए अब जो aldosterone है यह reabsorption sodium and water का कराता है distal part of tubule यानि DCT reason से और यह भी conditional reabsorption क्योंकि यहाँ पर aldosterone की ज़रूद पड़ती है और इस तरीके से जब sodium और water का reabsorption होता है तो blood pressure बढ़ जाता है GFR बढ़ जाता है और GFR कम हुआ था तो इस तरीके से बढ़ गया GFR इस complex mechanism को कहा जाता है rain in angiotensin mechanism अब आते हैं heart के ओपर heart की अगर बात करें तो अगर blood flow बढ़ता है तो blood flow बढ़ने का मतलब या blood pressure बढ़ने का मतलब है कि heart के atria में जो blood आ रहा अगर उसका pressure जादा है तो heart के atria से atrial natriuretic factor ANF नाम का hormone secret होता है ANF vasodilation करता है यह blood vessel को dilate करता है ANF blood vessel को फैला देता है जिससे blood pressure decrease हो जाता है तो अगर blood pressure बढ़ता है तो ANF उसे कम कर देता है और जो ANF mechanism है अगर आप देखें तो ANF mechanism ranin angiotensin mechanism के against काम करती है आप ऐसा भी कह सकते हो कि जो ranin hormone है eldosterone है वो blood pressure को बढ़ाते हैं और ANF blood pressure को कम करने का काम करता है यानि eldosterone और ANF एक दूसरे के antagonistic हैं दो hormone जो दूसरे के opposite work करते हैं उन्हें antagonistic कहा जाता है और जिन hormone का function same होता उन्हें synergistic के नाम से जाना जाता है चलिए बड़े नेक्स topic यहाँ पर है that is mikturition mikturition का मतलब होता है body से urine को बाहर निकालना जैसे fysis का removal defication कहलाता है वैसे urine का removal mikturition या urination के नाम से जाना जाता है अब आपने देखा जो हमारी kidney के 20 लाख nephron है यह urine का formation करते है और इस urine को urator के दोरा पहुचा दिया जाता है urinary bladder में और urinary bladder के अंदर इसे store किया जाता है आप से NEET में last year ही यह सवाल पूछा गया था कि urine का storage कहा होता है urinary bladder में और तब तक इसे store किया जाएगा जब तक central nervous system का जो signal है वो urinary bladder में जो stretch receptor पाई जाते हैं उनमें stretching की वज़े से होता है यानि urinary bladder की जो wall है उसमें stretching होती है और stretching क्यों होती क्योंकि जब उसमें urine भर जाती है यह एक bladder balloon की तरह का structure है इसमें urine भरती रहती है और जब urine भरती तो इसकी दिवार में खिचाओ होता है और जब खिचाओ होता है तो urinary bladder की wall में जो stretch receptor होते है on the wall of urinary bladder send signal to CNS यह CNS को संदेज भेसते हैं और तब CNS motor message देता है CNS से जो संदेज आते हैं motor कहते हैं और CNS को जो संदेज आते हैं उन्हें sensory कहा जाता है तो CNS passes on motor message यह motor संदेज देता है urinary bladder को to initiate contraction of smooth muscle of the bladder जो bladder की smooth muscle होते हैं उन्हें detruser muscle के नाम से जाना जाता है that is detruser muscle detruser muscle और साथ ही साथ relaxation of urethral sphinct नहीं दो चीज़ एक साथ होंगी contraction of smooth muscle of urinary bladder and relaxation of urethral sphincter और इस तरीके से urine को release कर दिया जाएगा और यहाँ पर definition आपको दी गई है the process of release of urine is called micturation और जिस reflex section के दौर इसे control किया जाता है that is called micturation reflex जैसे omitting एक reflex section था वैसे यहाँ पर micturation भी एक reflex section है अगर adult human की बात करें तो एक से डेल लीटर urine को per day excrete किया जाता है और यह जो urine है यह light yellow color का watery fluid है जो slightly acidic होता है इसका PS6 होता है और साथी urine में characteristic order यानि दुरगंद होती है characteristic order पाई जाती है अब एक average अगर हम यहाँ पर देखें तो हर दिन जो एक से डेल लीटर urine हम pass out करते हैं उससे 25-30 gram urea को body से excrete किया जाता है और urine pass करने का हमारा aim का urea का remove क्योंकि urea nitrogenous waste है और इसे body से remove करना है तो 25-30 gram urea को daily body से remove किया जाता है अब कई सारी बीमारियां हैं जो urine के character को change कर सकती है और urine की analysis हम clinical diagnosis में भी करते है यानि बीमारियों का पता लगाने के लिए हमने क्या का use किया है हमने stethoscope का use किया है ECC का use किया है spirometer का use किया है और साथ ही हम analysis of urine भी कर सकते हैं बीमारियों का पता लगाने के लिए कई ऐसे metabolic disorder है साथे साथ malfunctioning of kidney, अगर kidney सही तरीके से काम नहीं करती है, तो हम analysis of urine के दौरा पता लगा सकते हैं जैसे, normally किसी person की urine में glucose नहीं होता और ketone bodies नहीं होती है, लेकिन अगर किसी person की urine में glucose है तो इसे glycosuria कहते हैं और ketone bodies तो ketonuria कहा जाता है, अगर किसी person के urine में glucose और ketone bodies है, तो ये indicative है, diabetes mellitus का, यानि उसको सुगर की बीमारी हो गई है, diabetes mellitus हो गया है, तो इस तरह से हम बीमारियों का पता भी लगा सकते हैं, बटा अगला topic हमारा है role of other organs in excretion यानि kidney के अलावा दूसरे organ का role भी हमें जानना है, kidney तो excretion करती ही है, यूरिया का लेकिन इसके अलावा lung, liver skin, ये भी excretory waste को eliminate करने में important role play करते हैं, किस तरीके से देखेगा जैसे हम बात करते हैं, lungs के बारे में, हमारे जो lungs हैं, ये large amount में CO2 को remove करते हैं आप जानते हैं, जब हम expiration करते हैं तो CO2 हमारे lung से बाहर जाता है approximately 200 ml per minute, यानि एक minute में 200 ml CO2 हम अपने lung से बाहर निकालते हैं और significant quantities of water भी हम body के बाहर निकालते हैं इसी तरह, अगर हम liver की बात करें जो कि हमारी body की largest gland है, ये secret करती है, bile containing substances like bilirubin, biliverdin cholesterol, degraded destroyed hormone, vitamin and drug और इन substances को pass किया जाता, digestive waste यानि physis के थुरू, अब जो sweat और sivasis gland हमारी skin में पाई जाती हैं इनके दोरा भी कुछ substances को body से eliminate किया जाता है, जैसे sweat की बात करें, पसीना, sweat का production, sweat gland के दोरा किया जाता, और पसीना एक watery fluid है, जिसमें NACL, small amount of urea, lactic acid होते हैं, वैसे पसीना निकलने का जो primary function है, वो है facilitated cooling effect on the body, ये हमारी body surface को ठंडा रखता है, लेकिन जो पसीना निकलता, उस पसीने के साथ removal होता है, कि किन-किन चीज़ों का, NACL का small amount of urea or lactic acid का removal भी हो जाता है, इसी तरह, अगर हमारी skin में पाई जाने वाली sebaceous gland की बात की जाए, तो sebaceous gland remove करते हैं, sterol का, hydrocarbon का, waxes का sebum के थूँ, sebaceous gland के secretion को sebum कहा जाता है, और ये जो sebum है, ये protective oily covering बनाता हमारी skin के ओपर, लेकिन ये estrol, hydrocarbon और waxes का removal भी करता है, साथी साथ हमा, saliva के द्वारा भी हम small amount में nitrogenous waste को body से eliminate करते हैं, code एक मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप ध्यान रखेंगे, skills आप याद कर सकते हैं, जितने भी organ excretion का का काम करते हैं, उनको आप skills से याद कर सकते हैं, जैसे S4 यहाँ पर हो जाएगा, skin, K4 kidney, I4 की अगर हम बात करें हैं, तो intestine हो जाएगी, L4 lungs हो जाएगा, L4 liver हो जाएगा, और यहाँ पर जो ऐसे ही saliva हो जाएगा, चले बटाए, इस chapter का सबसे last topic है, disorders of the excretory system, और यहाँ से NET में लगातार सवाल पूछा जाता है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं, कि अगर kidney सही तरीके से काम नहीं करती है, तो हमारे blood में यूरिया एकठा होने लगता है, इस condition को यूरीमिया कहा जाता है, यूरीमिया condition बहुत ही harmful condition, और इसकी वज़े से kidney failure हो सकता है, या kidney failure हो सकता है, अब ऐसे patient जिन में kidney सही तरीके से काम नहीं करते हैं, उनमें यूरिया को body से remove करने के लिए प्रॉसेस का उज़ करते हैं, जिसे hemodialysis या आपने dialysis के नाम से सुना होगा, तो hemodialysis के process में हम क्या करते हैं, कि जो blood है, person का जो blood है, उसको drain करते निकालते हैं, convenient artery से, commonly radial artery का use किया जाता है, और इस blood को pump किया जाता है, dialysis unit में जिसको artificial kidney कहा जाता है, अब blood को dialysis unit में डालने से पहले, उसमें एक anti-coagulant aid किया जाता है, जैसे hyparin, एक anti-coagulant है, यह खोन को जमने से रोपता है, अब यह जो dialysis unit है, इस dialysis unit में coiled cellophant teopies आती है, और उसके surrounding में fluid होता है, जिसे dialysis fluid कहते हैं, और dialysis fluid का composition same plasma की तरह होता है, except the nitrogenous base, मतलब आप यह कह सकते हैं, कि जो dialysis fluid है, dialysis fluid is equal to plasma, minus nitrogenous waste, plasma minus nitrogenous waste, यह formula बना सकते हो, अभी आपने glomerular filtrate पढ़ा था, उसका formula क्या था, कि glomerular filtrate is equal to plasma minus protein, यहाँ पर dialysis fluid है, plasma minus nitrogenous waste, अब बेटा जो person का blood है, उसमें nitrogenous waste मौझूद है, लेकिन dialysis fluid के अंदर nitrogenous waste नहीं है, और इस तरीके से, जब cellophane membrane जो की पूरस है, पूरस cellophane membrane से जब blood पास होता है, तो blood के अंदर जो nitrogenous waste है, यूरिया है, यह concentration gradient के आधार पे मौझ करते हैं, जो कि dialysis fluid के अंदर nitrogenous waste नहीं पाये जाते हैं, इसलिए जो यूरिया है blood के अंदर, यह freely मौझ होके, dialysis fluid के अंदर चला जाता है, और इस तरीके से person का जो blood है, वो clear हो जाता है, अब जो cleared blood है, इसको वापस भेज दिया जाता है, परसन की body में एक vein के थुरू, लेकिन anti-heparin को add करने के बाद, देखें, जब blood को निकालते हैं, तो उसमें heparin मिलाते हैं, और blood को जब वापस patient की body में डालते हैं, तो उसके पहले anti-heparin यूज किया जाता है, अब NCRT कहता है कि ये जो तरीका है, dialysis का this is a bone, ये एक वर्दान है, for thousands of uremic patient all over the world, दुनिया भर के हजारों patient के लिए, अब ये जो dialysis का तरीका है, ये dialysis ultimate cure नहीं है, क्योंकि इस case में person की body के अंदर, फिर से urea एकठा होगा, और हमें निशिस समय के बाद, उस urea को निकालने के लिए dialysis करने पड़ेगी, तो इसके लिए ultimate cure होता है, kidney transplantation is ultimate method in the correction of acute renal failure, या kidney failure, तो ultimate method अगर आपके निट में पूछा जाए, तो आप kidney transplantation बताओगे, और इसके लिए हमें एक donor की जरूरत पड़ेगी, जो अपनी kidney donate कर सके, खास दोर से close relative होना चाहिए, ताकि जो immune system के दौरा rejection की संभावना है, वो कम हो सके, आप देखोगी जो cell mediated immunity होती, ये rejection का का काम करती है, जो आज कल के modern procedure हैं, उनके दौरा जो ऐसे complicated procedure हैं, जैसे kidney transplantation उनमें success current काफी ज़्यादा increase हो चुका है, दूसरा यहाँ पर बटा है renal calculi, जिसे आप कहते हैं stone होना, या फिर आप कहते हैं पथरी हो गई है, तो जो पथरी उनको renal calculi कहा जाता है, और ये stone या insoluble mass होते हैं, crystallized salt के जैसे calcium oxalate, जो kidney के अंदर बन जाते हैं, सबसे last यहाँ पर disorder glomerulonephritis है, inflammation of glomeruli of kidneys called glomerulonephritis, तो अब summary में देख लीजे, अगर कोई point important तो यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए, एक चीज़ तो important है, कि nature of nitrogenous waste formed and their excretion vary among animal, mainly depending on the habitat, यानि availability of water, यानि किस तरह का nitrogenous waste और किस तरह का excretion animal में होगा, ये habitat पर निर्वर करता है, आपने देखा कि जो animal ज़्यादा तर पानी के अंदर पाए जाते हैं, वो ammonia का remove करते हैं, terrestrial adaptation में uri और uric acid का remove होता है, बाकि यहाँ पर कोई point, एक point यहाँ पर important, filtration is a non-selective process, यह important point है, आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर, बाकि कोई नया point अगर मुझे मिलता है यहाँ पर, तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पर NCRT नेक्ची लिखी, वासा रेक्टा, capillaries, parallel to, handlage loop, इस बात को आप ध्यान रख सकते हैं, चले आप कुछ point यहाँ पर दिये गए, आपको true-false बताना है, जैसे तीसरा question यहाँ पर दिया गया, mikturation carried out a reflex एक्दम सही, जिसे mikturation reflex कहते हैं, ADH help in water elimination, making the urine hypotonic, यह गलत है, यह गलत है, protein free fluid is filtered from blood plasma into the bomb and capsule, बिल्कुल सही protein free fluid होता है, जो bomb and capsule के cavity में पहुंचता है, handlase low plane important role in concentrating the urine, यह भी सही है, handlase low counter current market, इसमें काम करता है, और urine को concentrate करता है, glucose is actively reabsorbing the PCT एकदम सही है, अब यहाँ पर एक match the column आपको दिया गया, इसको भी कर लीजे, ammonotelism, ammonotelism की अगर बात करें, तो ammonotelism कहाँ पर है, bonifices में, bauman capsule की अगर बात करते हैं, तो bauman capsule, renal tibule से match कर दीजे आप, mikturition की बात करें, तो mikturition का संबंद कहाँ से है, urinary bladder, uricotelism, बर्ड से आप relate कर दीजे, ADH water, reabsorption का का काम करेगा, तो यह आप match करवा सकते हैं, यहाँ पर, चलिए, अब देखिए, यहाँ पर भी कुछ कुछन दिए गए हैं, name the following, एक caudate animal having flame cell as excretory structure, तो इसका आपने पढ़ा था, that is, amphioxus या ब्रेंखियो, stoma, a caudate है, जिसमें flame cell पाई जाती है, cortical portion projecting between the middlery primate in human kidney, इन्हें कहा जाता है, column of bertini, column of bertini हो जाएगा यह, a loop of capillary running parallel to handlaze loop, that is named as wasa recta, यह wasa recta हो जाएगा, अब fill in the gap, यह भी आप कर सकते हो, अब आसा नहीं से मैं आपको करवा दे रहा हूं, ठीक है, वैसे आपको खुद करना चाहिए, ascending limb of handlaze loop is, dash dash to water, whereas descending limb is, चलिए, अब इसमें fill करना है, जो ascending limb, handlaze loop की होती है, ascending limb के बारे मैं कहरा, तो ascending limb is impermeable to water, ascending limb impermeable होती है, और जो descending limb होती है, water के लिए permeable होती है, reabsorption of water from distal part of tubule is facilitated by, अब distal part का मतलब DCT से, water का reabsorption कौन कराता है, ADH कराता है, अब बेटा, आज साम को इसी chapter के, हम 75 important question करेंगे, और जितनी भी theory मैंने आपको पढ़ाई है, इस theory से हो question आप कर लेंगे, हो सकता कि कुछ topic बाहर से भी हम करें, तो ये NCRT based पूरी theory मैंने आपको पढ़ाई, और हर एक line मैंने cover की यहाँ पर, करीब एक घंटे या 70 गनट का time हमें यहाँ पर लगा है, जहाँ पर हमने पूरा chapter cover कर लिया है, अगर आप इस chapter को डीटेल में करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमारे classroom biology video lecture को आप purchase कर सकते हैं, जिनकी online streaming की cost 25,000 रुपे हैं, लेकिन need 2020 के लिए आपको केवल 3,000 रुपे में दिये जा रहें, यानि 3,000 रुपे में आपको classroom के video lecture प्रोवाइड किये जाएंगे, और ये video lecture इतने powerful हैं, कि ना केवल इससे आपका need का score बढ़ेगा, बलकि आपका selection भी होगा, और आपकी rank भी बहुत बहतर आएगी, तो आप जल्दी से जल्दी इन video lecture को लेके, अपनी तयारी को और अच्छी तरीके से boost अप कर सकते हैं, आप चाहें तो एक unit भी purchase कर सकते हैं, केवल 500 रुपे में, जैसे human physiology है, इसके 7 chapter हैं, 500 रुपे में आप पूरी unit purchase कर सकते हैं, और अपनी नीट की तयारी को और बहतर कर सकते हैं, तो बेटा, आज की इस video के लिए इतना ही साम को 5 बज़े में फिर मिलेंगे, जहाँ पर इसी chapter के question को हम discuss करेंगे, तो आप पढ़ाई करते रहिए, कोई भी doubt हैं, तो comment session में मुझे जरूर बताईएगा, उनको मैं किसी ना किसी वीडियो में जरूर explain करूंगा, और साम कों 5 बज़े फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए best of luck.